दोस्तों एक चीज आपने नोटिस किया होगा, Bank जितने सारे Bank होते हैं जो अपने कार्ड को भेजते हैं आपके पास, आपके होम एड्रेस या ऑफिस एड्रेस पर, आप नोटिस करते होंगे ओनली Blue Dart Courier से भेजा जाता है। और सारे कोरियर इंडिया में हैं, जैसे कि डिलीवरी हो गया और Speed Post हो गया, और भी कोरियर हैं, बट Blue Dart Courier क्यों चुना जाता है? अगर आपका आपका कार्ड या कोई सामान अगर इस कोरियर से आता है, Blue Dart से अगर नहीं मिलता है तो कैसे आप पा सकते हैं, क्या करना चाहिए, कैसे आप Bank में अदर कोरियर के लिए कंप्लेन करवा सकते हैं, सब कुछ आपको Details में बताने वाले हैं। इस वीडियो को पूरा देखना, ये वीडियो आज नहीं तो कल आपके काम आने वाला है। तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करके सपोर्ट कर देना और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब के बेल आइकन को ऑन कर देना। दोस्तों हम चाहे किसी Bank का कार्ड अप्लाई करते हैं, Bank हमारा अपने सभी कार्ड को, डेबिट कार्ड को या कोई भी अपना डिटेल सेंड करता है, चाहे कोई भी चीज़ चेकबुक हो, अक्सर देखते हैं कि Blue Dart Courier से आपके पास भेजा जाएगा और आपके पास आपके मैसेज में जब Bank सेंड करेगा तो आपके मैसेज में भेज दिया जाएगा इस टाइप का मैसेज कि आपका हमने जो है इस कोरियर से भेजा है, उसमें आपका ट्रैकिंग नंबर रहेगा, आप Blue Dart वेबसाइट से ट्रैक कर सकते हो और यहाँ पे आप पूरा Details चेक कर सकते हो। कस्टमर केयर नंबर है, कस्टमर केयर में कॉल कर सकते हो। बट यहाँ पे ये तो सवाल हो गया भेजने का, बट Bank भेजता क्यों है? दोस्तों मैं आपको बता दूं, इंडिया में जो Blue Dart Courier है ये अपने आप में काफ़ी एकदम प्राइवेसी और सिक्योरिटीदार कोरियर है। कारण ये है इसकी पॉलिसी बहुत अलग है, एकदम नियम के अनुसार काम करती है। Bank इसमें इसलिए भेजता है कि इस कोरियर की पॉलिसी ये है, जिस एड्रेस पर आप रहते हो उसी एड्रेस पर आपको मिलेगा। साथ ही साथ अगर आपका जो नंबर है उस नंबर पे कॉलिंग भी करते हैं, उस नंबर पे आएंगे, आपका एक आईडी प्रूफ लेंगे, वेरिफिकेशन करने के बाद आपको देते हैं। अगर मान लो किसी और एड्रेस पर आप रहते हो और किसी कारणवश अगर मान लो आपको कॉल नहीं किया गया और आप अगर वहाँ पे मौजूद नहीं हो तो ये आपका कैंसिल करके वापस कर दिया जाता है डायरेक्ट Bank के पास। फिर दोबारा कार्ड आपको ये नहीं मिलेगा, आप चाहे कुछ भी कर लो ये आपको नहीं देने वाले हैं। अगर आप इनके पास कॉल करोगे तो इनके तरफ से आपको बताया जाएगा, आप जो है Bank को ईमेल करो, Bank को कॉल करो, Bank हमें ऑफिशियल ईमेल करेगा तो जाके आपको हम देंगे। अच्छा, Bank में कॉल करो तो Bank आपको बोलता है कि आप Bank में जाओ, दूसरा एड्रेस अपडेट करवाओ, उस एड्रेस पर आपका दोबारा कार्ड जाएगा। ये चीज़ करने के लिए आपके पास टाइमिंग नहीं रहता है, काफ़ी आप परेशान होते हो और आपका कार्ड इसी कारण बस वापस जाके कैंसिल हो जाता है।
अब यहाँ पे मैं आपको तरीका बताने वाला हूँ कि Bank तो भेजता है इस अपने कुरियर से, क्योंकि भाई Bank की पॉलिसी, Bank का रूल है, इसमें आप चेंज नहीं करवा सकते हो। बट मैं आपको तरीका बताऊंगा जिसको मैंने फॉलो किया था, इस चीज़ को समझिएगा। मेरा आठ से दस साल का एक्सपीरियंस आप प्राप्त करें जो कि आप पे काम आएगा। दोस्तों मैं करीबन जितने भी सारे कार्ड मंगाए, मेरे सारे कार्ड Blue Dart Courier से रिसीव किए भेजे गए थे। कुछ कार्ड मेरे delhivery courier से आए थे। मेरा एसबीआई कार्ड आ रहा था Blue Dart Courier से, क्योंकि मेरा पिन कोड गलत था। मेरा कार्ड डिस्पैच हुआ, मेरे पास मैसेज आया, मैंने कस्टमर केयर में कॉल किया, मैंने बताया कि मेरा जो कार्ड है मेरे एड्रेस पर नहीं आ रहा है, क्यों? तो जो ब्लू कस्टमर केयर टीम थी वो बताई कि सर आपका जो है पिन कोड गलत है, एक कार्ड आपको नहीं मिल सकता है, आप जाके Bank में कॉल करो और उनको बताओ हमें मेल करें तभी आपको मिलेगा। मैं ब्रांच में गया तो ब्रांच वाले मेरा कोई हेल्प नहीं किए। फिर मैंने कस्टमर केयर में कॉल किया और मैंने बताया उनको कि सर मेरे एरिया में सर्विस नहीं है, मेरा जो एरिया है वो आउट आता है, जैसे कि मेरे एरिया में कोई ऐसा कुरियर का सिस्टम नहीं है और मैं परेशान हूँ, अगर आपको कार्ड देना है सर तो दीजिए, नहीं तो फिर इसको कैंसिल कर दीजिए। मैंने साफ साफ बोला ये चीज़ें। फिर इसके बाद Bank ने बोला कि सर इसके लिए हम आपका अल्टरनेट व्यवस्था करते हैं। फिर इसके बाद Bank को मैंने बताया कि सर मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, आप अगर मेरी हेल्प करना चाहते हैं तो आप मेरे कार्ड को Speed Post से सेंड करवाएं। तो Bank बोला ठीक है, हम आपका कंप्लेन यहाँ पे दर्ज करते हैं और अपनी टीम को फॉरवर्ड करते हैं, आपका जो Credit card है उसे हम Speed Post से भेजेंगे। Speed Post से मेरा कार्ड चार से पाँच दिन बाद जब वापस गया Bank के पास तो Bank ने मैं Speed Post से सेंड किया, मेरे पास आसानी से आ गया विदाउट किसी प्रॉब्लम का। अब यहाँ पे सवाल आ चुका है कि मेरा कार्ड अप्रूव होने के बाद कैसे अपना कार्ड हम Speed Post से या डिलीवरी से या अदर कुरियर से मंगवा सकते हैं। जब आपका कार्ड अप्रूव हो जाए तो आपको कस्टमर केयर में कॉल करना है और ये नियम सभी Bank के वाले फॉलो नहीं करते हैं। कोटक महिंद्रा Bank फॉलो करेगा, एसबीआई Bank फॉलो करेगा, एचडीएफसी Bank भी फॉलो करेगा, साथ ही साथ और बैंकें हैं जो फॉलो करेगा। कुछ बैंकें हैं जो फॉलो नहीं करती है, वो आपका हेल्प नहीं करती हैं। तो कस्टमर केयर में कार्ड अप्रूव हो जाने के बाद कॉल करना है, बताना है कि सर मेरे मेरा आपसे एक रिक्वेस्ट है, मेरा कार्ड अप्रूव हो गया है, मेरे कार्ड को Speed Post से भेजा जाए, सर मेरे एरिया में सर्विस नहीं है और इस वजह से दिक्कत होगा। तो Bank आपको बताएगा कि आपका जो कार्ड है यहाँ से अगर एक बार भेजा जाएगा, अगर आपको रिसीव नहीं होता है, दोबारा Bank कोशिश करेगी दोबारा कार्ड आपको भेजा जाएगा। तो आपको पहले से रिक्वेस्ट आपको जनरेट करवा देना है, आपका जो कार्ड है वो Speed Post से ही भेजा जाएगा। यकीन मानिए हुआ है मेरे संग, मैंने खुद मंगवाया है।
बाकी जितने सारे कार्ड होते हैं वो Blue Dart Courier से ही आते हैं। एक बंदा था Blue Dart Courier का, मैंने उससे पूछा भाई इसमें रूल ऐसा क्यों इतना कड़ा नियम है? उसने बताया कि अगर कोई भी डिटेल्स मिस होता है या अगर कोई सामान चोरी होता है तो Bank एफआईआर कर सकती है हमारे कोरियर टीम के बिहाफ पे कि हमारा ये सामान जो है चोरी हो गया, नहीं मिला या नहीं पहुंचा, हमारे कंपनी को भरपाई करना पड़ सकता है, लॉस जा सकता है। काफ़ी चीज़ें हमको शेयर किया। तो दोस्तों ओनली सिक्योरिटी रीजन की वजह से Blue Dart Courier से आपका जो कार्ड है भेजा जाता है। तो अगर मान लो कभी आपका कार्ड आपको नहीं रिसीव होता है तो कस्टमर केयर में कॉल करके आपको एक ही बात कहना है कि मेरे एरिया में सर्विस नहीं है, आप इस कार्ड को Speed Post से भेज दिया जाए, आपका कार्ड Speed Post से आएगा। मेरे दो कार्ड आए Blue Dart Courier से, बाकी सभी कार्ड को मैंने मंगवाए Speed Post से, खुद कॉल करके रिक्वेस्ट जनरेट करवाया और मेरा कार्ड मुझे मिल गया। तो यही वजह है आप पा सकते हो। हाँ, अगर आप Blue Dart Courier से अगर आ रहा है तो दो बातें आपका एकदम सही होना चाहिए। पहला, आपका एड्रेस परफेक्ट होना चाहिए, कोई गलती नहीं होना चाहिए, और जो मोबाइल नंबर है, कुछ कोरियर वाले कॉल कर लेते हैं, कुछ कॉल नहीं करते हैं, तो यही चीज़ें हैं। तो बहुत कम चांस में अदर कोरियर Bank चूज़ करता है, अधिकतर Blue Dart Courier चूज़ करता है, क्योंकि ये इंटरनेशनल भी इसकी सर्विस है, काफ़ी अपने आप में सिक्योरिटी कुरियर है। तो आप बताना आपका कार्ड किस कुरियर से आया था। मेरे तो सभी Credit card जो है Blue Dart Courier से ही सेंड कर किए गए थे, बट मैंने रिक्वेस्ट डलवा के उसको मंगवाया मैंने Speed Post से। तो आप इसे ज़रूर फॉलो करें और इसे आप चेंज नहीं करवा सकते हो, बट जो तरीका बताया उससे आप फॉलो करके इसे दूर करवा सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों में शेयर कर देना, मन में कोई भी सवाल है तो कमेंट कर देना। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।